Hello dosto, आज हम लोग बात करने वाले हैं टेक्नो की तरफ से आने वाले एक नए फोन के बारे में। टेक्नो ने यहाँ पे लॉन्च कर दिया है Tecno Camon 16। Tecno Camon 16 India में लॉन्च हुआ है दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए की प्राइस पे। यहाँ पे आपको चार जीबी और चौंसठ जीबी वाला वेरिएंट मिलता है। तो कितना अच्छा ये फोन है, क्या आपको इस फोन को लेना चाहिए, लेना चाहिए तो किन रीजंस की वजह से लेना चाहिए, और अगर आपको इस फोन को नहीं लेना चाहिए तो किन रीजंस की वजह से नहीं लेना चाहिए, कौन सी चीज़ इस फोन में अच्छी है, कौन सी चीज़ें नहीं अच्छी है, इन सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो प्लीज एंड तक इस वीडियो को जरूर देखिए अगर आप इस फोन को लेने का सोच रहे हैं तो। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं इस फोन में आने वाले कुछ हाईलाइटिंग पॉइंट्स की और कुछ अच्छी चीजों की। उसके बाद बात करेंगे कौन कौन सी चीजों का आपको ध्यान में रखना है इस फोन को लेते टाइम। तो यहाँ पे camon 16 की जो डिजाइन रखी गई है वो काफी अच्छी लगती है, काफी प्रीमियम फोन लगता है। बट यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी अगर बात करें तो उसके बारे में कुछ भी खास टेक्नो की तरफ से नहीं बताया गया है। पीछे की तरफ आपको प्लास्टिक बॉडी मिलती है, सामने आपको कौन सी प्रोटेक्शन मिलती है इसके बारे में नहीं बताया गया है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। ओवरऑल डिजाइन फोन की देखने में काफी अच्छी लगती है। और पीछे आपको जो कैमरा मॉड्यूल मिलता है वहां पे आपको क्वाड रियर कैमरा मिलता है। पीछे की तरफ आपको फिंगरप्रिंट सेंसर, सामने की तरफ आपको पंच होल कैमरा देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे जो डिस्प्ले साइज दिया गया है वो 6.8 इंचेस का दिया गया है, जो कि काफी चीज है। आईपीएसडी पैनल आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। ओवरऑल डिस्प्ले इस फोन की अच्छी रखी गई है। बट यहाँ पे जो चीज आपको नोटिस करके रखनी है वो है कि यहाँ पे आपको एच डी प्लस रेजोल्यूशन देखने के लिए मिल रहा है और इस फोन की प्राइस ग्यारह हजार रुपए है। तो अगर आपको फुल एच डी डिस्प्ले चाहिए तो आप इस फोन के साथ नहीं जा सकते, आपको किसी और फोन को सिलेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि ग्यारह हजार में काफी सारे फोन आते हैं जो फुल एच डी रेजोल्यूशन लेके आते हैं। यहाँ पे अगर सॉफ्टवेयर की बात करें, टेक्नो आपको देता है एंड्रॉइड 10 पे ये phone out of the box. उसी के साथ साथ टेक्नो की अपनी कस्टमर लेयर आपको इस फोन में देखने के लिए मिलेगी। अगर आपने टेक्नो का फोन यूज किया और अगर आपको वो एक्सपीरियंस अच्छा लगा तो आप इस फोन को जरूर लीजिए, आपके लिए फोन परफेक्ट है। बात करें यहाँ पे आने वाले प्रोसेसर की, तो मीडियाटेक का जी सेवेंटी आपको प्रोसेसर देखने के लिए मिलेगा। ग्यारह हजार रुपए की प्राइस के हिसाब से जी सेवेंटी प्रोसेसर एक अच्छा प्रोसेसर है। यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस में किसी भी टाइप की दिक्कत नहीं होने वाली है। प्राइस के हिसाब से प्रोसेसर अच्छा रखा गया है। अगर बात करें इस फोन में आने वाले कैमरा की, तो यहाँ पे आपको 64 मेगापिक्सल की प्राइमरी लेंस देखने को मिलेगी, 2 मेगापिक्सल की मैक्रो लेंस, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर और 2 मेगापिक्सल का एआई लेंस सेंसर देखने के लिए मिलेगा। अगर कैमरे के बारे में बात करें तो यहाँ पे कैमरा मतलब बहुत खास नहीं है इस फोन का, सिर्फ 64 मेगापिक्सल की जो लेंस है उसकी वजह से आप इस फोन को ले सकते हैं, वरना कैमरे में ऐसी कोई खास चीज नहीं दे रखी है रेयर वाले में। फ्रंट कैमरे की अगर बात करें तो 16 मेगापिक्सल आपको कैमरा देखने को मिलेगा, जो कि अच्छी सेल्फीज आपको प्रोवाइड कर सकता है। अब बात करते हैं इस फोन के लास्ट फीचर की। यहाँ पे आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और अठारह वॉट्स की चार्जिंग देखने के लिए मिलती है, जो कि माइक्रो यूएसबी पोर्ट के साथ आती है। टेक्नो ने कहा है कि इसका जो अप्रॉक्स चार्जिंग टाइम होगा वो दो घंटे तक का होगा, जो कि मुझे थोड़ा ज़्यादा लगा अठारह वॉट्स के हिसाब से। और यहाँ पे आपको पाँच हज़ार एम एच बैटरी मिलती है, क्योंकि मेरा जो फोन है जो सैमसंग का एम थर्टी वन है वहाँ पे आपको छः हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, वो भी दो घंटे में लगभग फुल चार्ज हो जाता है। तो इसीलिए इसका जो चार्जिंग टाइम है वो थोड़ा ज़्यादा है। बट हाँ, यहाँ पे आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और अठारह वॉट्स की चार्जिंग देखने के लिए मिलती है, जो कि काफ़ी चीज़ है। अगर यहाँ पे टाइप सी पोर्ट होता तो शायद वो चार्जिंग टाइम थोड़ा कम हो सकता था यहाँ पे, बट आपको माइक्रो यूएसबी पोर्ट देखने के लिए मिलता है। दोस्तों ये है इस फोन के सारे के सारे फीचर्स और सारी की सारी चीजें।
अब आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है, कौन सी चीज़ फ़ोन में बहुत ज़्यादा अच्छी है। अगर इस फोन में अच्छी चीज़ों की बात करें तो यहाँ पे प्रोसेसर काफ़ी अच्छा रखा गया है, डिस्प्ले साइज काफ़ी अच्छा रखा गया है। यहाँ पे आपको बैटरी और बैटरी के साथ चार्जिंग भी काफ़ी अच्छी मिलती है। ओवरऑल इस फोन की डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छी रखी गई है। अगर बात करें इस फोन में कुछ ऐसी चीज़ों का जिनका आपको ध्यान में रखना और उनकी वजह से आप इस फोन को शायद ना लें, तो उसमें से सबसे पहली चीज़ है इस फोन की बिल्ड क्वालिटी। दूसरी चीज़ है यहाँ पे आपको एच डी प्लस डिस्प्ले देखने के लिए नहीं मिलती है। तीसरी चीज़ दोस्तों, यहाँ पे आपको जो कैमरा मिलता है वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है जिसकी वजह से आप इस फोन को ले ही लें, मतलब बहुत ही ज़्यादा बढ़िया कैमरा नहीं दे रखा है। तो यहाँ पे इन सारी चीज़ों का आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। बस यही थी पूरी वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए अगर आपने अभी तक नहीं दबाया तो। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।